All right and welcome to all in today's discussion. Now आज का डिस्कशन रहने वाला है लीची पे। तो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते हैं लीची के रिगार्डिंग वो हम करेंगे। नाउ ये पूरा लेक्चर होगा LEO स्टडी मटेरियल के बेस्ड पे। अब LEO का जो ऑफिशियल syllabus है वो रिलीज हो चुका है और यहाँ पर एक टॉपिक है हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स, जिसमें vegetables और fruits हैं और fruits में भी लीची यहाँ पर मेंशन है। तो लीची को डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। अब ऑफिशियल syllabus हिंदी में रिलीज नहीं हुआ है, बट हम इंग्लिश और हिंदी में दोनों में आपको करवाएंगे, ठीक है। नाउ उससे पहले आप हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। आपने telegram ऐप डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate pankaj bohra, तो आपको जितने भी UTTARAKHAND एग्जाम रिलेटेड पूरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं उसका स्टडी मटेरियल और लेक्चर्स इस ग्रुप में आपको मिल जाते हैं। नाउ यहाँ पर सभी जितनी भी चीज़ें हैं लिंक आपको मिल जाएंगे जो रिसेंट हम अपलोड करेंगे जो भी वीडियोज़ हैं। Now LEO का स्टडी मटेरियल लेने के लिए आपको ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिल जाएगा, जिसमें NCERT class six to twelfth जितने भी BIOLOGY से रिलेटेड कंप्लीट नोट्स यहाँ पर हमने प्रिपेयर किए हैं। Biodiversity है, नेशनल पार्क की लिस्ट है, जू की लिस्ट है, वो सब है। जितने भी agriculture फैक्ट हैं अभी हम डिस्कस करेंगे, fruits vegetables सभी LEO के syllabus के पैटर्न के बेस पे बनाए गए हैं। आपको करना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पे जो भी ये नीचे नंबर दिया गया है इस पर आप व्हाट्सएप करके payment के लिए लिंक ले सकते हैं या डायरेक्टली आप google pay या फ़ोनपे कर सकते हैं सेम नंबर पे थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़। और जो भी screenshot आपने शेयर करेंगे, जो भी screenshot payment करेंगे उसके screenshot सेम नंबर पर व्हाट्सएप हमें करनी है। ओके, ना उसके बाद हम आपको सभी जो नोट्स हैं pdf फॉर्म में जो है इशू करवाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। लीची, लीची के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए इससे पहले हमने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हैं, जैसे कटहल के बारे में है, जैक फ्रूट के बारे में है, बट यहाँ पर आज का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा वो लीची के बारे में, क्योंकि हर एक fruits के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक भी फ्रूट हमसे छूटना नहीं चाहिए। आंवला है, उसके बाद ये पूरा ये जितनी भी चीज़ें हैं वो आपको स्टडी मटेरियल में एक एक करके जितने भी fruits हो सकते हैं जो भी LEO में पूछे जा सकते हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। जैसे कोकोनट के बारे में वन लाइनर है, ये सब डिटेल में आपके डिस्कस किया गया है। ओके, बट आज का जो मेजर इंपॉर्टेंट टॉपिक है रहने वाला है वो है लीची। लीची को इंग्लिश में और हिंदी में डिस्कस करते हैं। ओके नाउ सबसे पहले एक एक करके लीची के बारे में फैक्ट जान लेते हैं, उसके बारे में हर चीज़ एक्सप्लेन करते हुए चलूँगा। एयर एयर लेयरिंग क्या है, पेटल्स होते हैं या नहीं, रूट स्टॉक क्या होता है, ये सब धीरे धीरे जान के चलेंगे ताकि लीची के बारे में कोई भी क्वेश्चन LEO में आता है तो आप इतने ज़्यादा कैपेबल हो पाएँ कि आप पूरा आंसर कर पाएँ। आज ये पहला लेक्चर है तो थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको समझने में, कनेक्शन बनाने में। जैसे वंदरोगा का हमने कंप्लीट syllabus करवाया है यूट्यूब पे, इसी चैनल पे, पीआर पब्लिकेशन पे, वैसे ही हम LEO का भी syllabus आपसे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ओके नाउ सबसे पहले ये जान लीजिए वनस्पति नाम या बॉटनिकल नेम क्या है, लीची चाइनेंसिस है, ठीक है। क्या है? लीची चाइनेंसिस इसका बॉटनिकल नेम है। ओके, तो सबसे पहला तो यही याद रखना है। हर जो पर्सन है अलग अलग प्रोनाउंस कर सकता है। इसका जो बॉटनिकल और वनस्पतिक नाम पूछा जा सकता है एलियो में, ठीक है। दूसरा, कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? वो है सेपेंडेसीन। क्या है? सेपेंडेसीन से ये बिलोंग करता है। कौन सी फैमिली का है? सेपेंडेसीन से, ठीक है। अब यहाँ पर मूल ये चाइना का है, ओरिजिन कहाँ का है लीची का? चीन का है। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि आपसे यही पूछा जाएगा ओरिजिन ऑफ लीची। चार ऑप्शन आपको गिवन होंगे, भारत है, चाइना है, ब्राजील है, साउथ अफ्रीका है। तो वहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि लीची के बारे में पूछा जाए तो ये है चाइना। ओके, now climate, जलवायु भी पता होनी चाहिए कि लीची एक्चुअल में होती किसकी जगह पर हो सकती है। मूल चाइना है, तो चाइना अगर आप देखेंगे वर्ल्ड मैप में तो चाइना एक ट्रॉपिकल रीजन में नहीं आता, चाइना सब ट्रॉपिकल रीजन में आता है, जहां पर कि अगर समर के बारे में बात करूं तो थोड़ा सा हॉट और नमी होती है समर टाइम में, ठीक है। विंटर में कोल्ड माइल्ड विंटर्स होते हैं, उतना ज़्यादा ठंडा नहीं होता पर माइल्ड विंटर होते हैं। जैसे ट्रॉपिकल रीजन्स में बहुत ज़्यादा वर्षा होती है, यहाँ पर उससे कम रहती है थोड़ी सी, ठीक है। तो जलवायु क्या है? उष्ण कटिबंधीय है, ठीक है। तो और ये याद रख लेना, जो स्टडी मटेरियल है कंप्लीट, अगर आप अंग्रेजी माध्यम के हैं, इंग्लिश मीडियम है, तो बिल्कुल परफेक्ट ये आपको स्टडी मटेरियल मिलने वाला है। हिंदी माध्यम के जो बच्चे हैं बहुत बार स्टडी मटेरियल मिल नहीं पाता, इसलिए हम गूगल ट्रांसलेशन करते हैं। अगर जो हिंदी इंग्लिश समझ लेते हैं तो वो इस स्टडी मटेरियल को लें, वरना ना लें, ठीक है। बाकी जो इंग्लिश मीडियम से आ, है, जिनका इंग्लिश माध्यम ही है, वो स्टडी मटेरियल को ले सकते हैं, क्योंकि कंप्लीट एक बहुत ही बेसिक से लेके एडवांस तक आपको बनाया गया है ये स्टडी मटेरियल, जहां पर NCERT प्लस इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये आपको गाइड भी किया जाता है, गाइड भी किया जाता है, यानी कि आप स्टडी मटेरियल जब लेते हैं उसके बाद कैसे कैसे पढ़ना है, किस बुक को रिफ़र करना है, ये भी हम आपको बताते हैं। चलो वो तो बाद में हम डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले कुछ यहाँ पर चीज़ें पढ़ लेते हैं। सॉइल, सॉइल यानी कि मिट्टी, मिट्टी होती है सैंडी लूम। ओके, कौन सी मिट्टी में होता है? सैंडी लूम में। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है mycorrhizal association. Mycorrhizal association is found in litchi which part of plant. अब माइक्रोजियल एसोसिएशन लीची में, लीची के किस हिस्से में पाया जाता है? अगर माइक्रोजियल एसोसिएशन के बारे में बात करूं, जनरली माइक्रोजियल एसोसिएशन वो होता है जहां पर एक तरह से सिम्बियोटिक रिलेशन होता है। अगर आप सिंपल सी बात है एलईओ का पेपर दे रहे हैं तो आपका कहीं ना कहीं BIOLOGY से रिलेशन रहा होगा, कभी ना कभी आपने BIOLOGY पढ़ी होगी, पर मैं कोई इश्यू नहीं है, मैं बेसिक से ही आपको बताते हुए चलूँगा। नो माइक्रोजियल एसोसिएशन में जनरली होता क्या है, जो प्लांट होता है और फंगस के साथ एक सिम्बियोटिक रिलेशन रखता है, जिसमें एक दूसरे की दोनों ही मदद करते हैं। फंगस प्लांट को अच्छे अच्छे न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। नाउ तो लीची में ऐसा माइक्रोजियल एसोसिएशन पौधे का कौन सा हिस्सा करता है? जड़।
क्या है? जड़, जड़ें करती हैं। तो डायरेक्ट पूछा जाएगा, क्वेश्चन कैसा आएगा? क्वेश्चन ऐसा आएगा, लीची में माइक्रोजियल एसोसिएशन के लिए कौन सा हिस्सा रिस्पॉन्सिबल है? रूट्स है, स्टेम है, ये सब चीज़ें पूछी जा सकती हैं आपसे, बट आपका आंसर क्या रहेगा? रूट्स रहेगा। ओके, जड़ें। नाउ दूसरा जो है, Litchi is commonly known as, लीची को मूलतः या सामान्यतः कहा जाता है, इसको बोला जाता है सिंगल सीडेड नट या एकल बीज वाला। ये देखिए, ये मैंने जैसे बोला हिंदी में जो ये है गूगल ट्रांसलेशन है वो किया गया है, गूगल की हेल्प से किया गया है, क्योंकि स्टडी मटेरियल मिलना हिंदी में बहुत ज़्यादा पॉसिबल नहीं रहता। और ये सिर्फ LEO की ही बेसिक चैलेंज नहीं है, ये आप uksssc की प्रिपरेशन करें, आप पीसीएस की प्रिपरेशन करें, तो वहाँ पर सब जगह आपको यही देखने को मिलेगा कि हिंदी में कंटेंट आपको कम मिलता है। तो फिर बाद में बच्चे कहते हैं सर हिंदी में लाइए, हिंदी में नहीं आ रहा समझ में। तो हिंदी के लिए इसलिए हमने ये आपको गूगल ट्रांसलेशन किया, एक्यूरेट नहीं होता बट पूरा समझ सकते हो आप इससे, ठीक है। बट इंग्लिश मीडियम ही मेन फोकस हमने बनाया हुआ है। रूट स्टॉक, अब रूट स्टॉक क्या होता है? रूट स्टॉक सबसे पहले इसका है लीची फिलिपाइनेसिस, फिलीपींस से रिलेटेड है इसका। अब रूट स्टॉक जनरली होता क्या है? रूट स्टॉक जनरली ऐसी प्रॉपर्टी होती है जहां पर होता है ना किसी एक प्लांट को ग्राफ्ट कर दिया जाता है उसके ऊपर, तो उसी को कहते हैं रूट स्टॉक प्रॉपर्टी, ठीक है, या रूट स्टॉक। तो लीची फिलीपाइंस की एक प्रॉपर्टी होती है रूट स्टॉक की। ओके, नाउ उसके बाद है red, red pigment is due to. अब जो लीची होता है, लाल जो रंग होता है लीची में, वो किस वजह से होता है? अब ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। तो मैंने यही पॉसिबल ये रखा गया है कि जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएं, जितने भी क्वेश्चन चीज़ें आपसे जो भी चीज़ें लीची से रिलेटेड हो, तो मैंने ये इंश्योर कर रहा हूँ कि सभी चीज़ें मैं इस पर इंक्लूड करूँ, ताकि लीची से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए तो आप, और यही चीज़ रिवीजन करनी है, इनफ है ये कि जितने भी फैक्ट होते हैं वो मैं आपको ढूंढ के ला चुका हूँ। तो red pigment is due to क्या होगा? एंथोसाइनिन। एंथोसाइनिन, लाल रंग किस वजह से होता है? एंथोसाइनिन के वजह से, तो ये याद रख लेना, ठीक है। फ्लावर्स, फ्लावर्स आर पेटललेस, फूल जो होते हैं उसके पेटललेस होते हैं। पेटल्स जनरली जितना भी पेटल्स का एक समूह उसको कोरोला भी बोला जाता है। जो फ्लावर होता है उसका कलर्ड पार्ट पेटल्स कहलाते हैं। एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि पेटल्स जो हैं किस चीज़ से बनते हैं, तो ये याद रखना सेलुलोज से भी पेटल्स बनते हैं, सेलुलोज से, ठीक है। अब पेटल्स जनरली कहाँ पर देखने को मिलेंगे आपको?
जो फ्लावर का रिप्रोडक्टिव पार्ट रहता है ना, उसके चारों ओर पेटल्स बने रहते हैं, यानी कि पेटल्स उसके चारों ओर देखने को मिल जाते हैं। ओके नाउ अगर आप यहाँ तक वीडियो तक पहुँच चुके हैं, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो जो लोग भी नए आए हो, क्योंकि यहाँ पर अब LEO से रिलेटेड मटेरियल आने वाला है। जितना आप लोग यहाँ पर कमेंट करेंगे कि हमें जल्दी से जल्दी मटेरियल चाहिए, मैं उतनी जल्दी आपके कमेंट बेस्ड पे रिस्पॉन्स दूंगा, ठीक है। अगर मुझे कमेंट में लगे, जनरली हमारा चैनल डेडिकेट टारगेट करता है UPSC civil services exam को, बट मैं बिलोंग करता हूँ UTTARAKHAND से, तो बहुत सारे जो बच्चे हैं वो UTTARAKHAND से जुड़े हुए हैं। UTTARAKHAND में ये बोलते हैं कि हमें अच्छा क्वालिटी कंटेंट नहीं मिल पा रहा तभी, बट मैं ये इंश्योर करूँगा, मैं ये चाहता हूँ कि आप अगर कमेंट बॉक्स में रिस्पॉन्स दें कि हमें जल्दी चाहिए, क्योंकि रीच बढ़नी चाहिए ना, तो मैं उसी के बेसिस पर आपके लिए ये मटेरियल बनाऊँगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा जितना ज़्यादा हो सके, कोई भी LEO UTTARAKHAND से प्रिपेयर कर रहा है, अगर उसको आप ये वीडियो शेयर करो और उन्होंने कमेंट किया, फिर ये ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आए, तो मैं ये ज़्यादा से ज़्यादा चाहूँगा अपने जितने भी व्हाट्सएप हैं कम से कम एक स्टेटस लगाइए, telegram में एक ग्रुप में शेयर कीजिए इस वीडियो को, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग मैं आपको क्वालिटी कंटेंट दूंगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ वीडियो बनानी है, आपको यूट्यूब में बहुत सारे ऐसे देखने को मिल जाएगा जहाँ पर सिर्फ वीडियोज़ आपके लिए होंगी, LEO भी पढ़ाया गया होगा, बट क्या क्वालिटी कंटेंट मैटर करता है, यस, ठीक है, क्योंकि आपका जो टाइम है वो वेस्ट नहीं होना चाहिए। ओके, और एक राइट डायरेक्शन में गाइडेंस सबसे ज़्यादा मैटर करती है, चाहे कोई भी एग्जाम हो। नाउ चलो बिना पाथ में भटके हुए हम यहाँ देख लेते हैं इसके रिगार्डिंग और है। Which is the outgrowth of the seed, seed से क्या निकलता है जनरली, सीड से निकलता है पल्प, ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है विटामिन सी कंटेन, ठीक है, vitamin C contain dash dash M G per gram, hundred gram edible portion, जो खाने वाला पोर्शन होता है उसमें कितना एम जी देखने को मिलता है, 40 से 90 तक, ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है विटामिन सी का स्रोत। Leechi is rich source of, leechi में सबसे ज़्यादा समृद्ध क्या है, कैल्शियम होता है 0.21%। पीएच भी पूछा जा सकता है, अब पीएच याद रखना 5 से लेके 7 तक होता है, ठीक है, 5 से 7 तक होता है। Temperature require for good plant growth, अगर लीची को हमने अच्छे से उगाना है तो तापमान क्या होना चाहिए, तापमान होना चाहिए 30 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है। ओके, नेक्स्ट देखो commercially propagation method air layering. अब मैं सिर्फ या तो ये हो सकता है कि मैं सिर्फ आपको एयर लेयरिंग पढ़ा दूं, पर एक दूसरा मेथड ये हो सकता है कि आप एयर लेयरिंग समझें, यानी कि जब भी लीची के बारे में बात आए तो एयर लेयरिंग का कॉन्सेप्ट समझें, यानी कि कॉमर्शियली जो लीची को उगाया जाता है ना, लीची के ये अगर लीची बेची जा रही है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा अगर लीची चाहिए तो एयर लेयरिंग के बेसिस पर इसको ब्रीड करवाया जाता है। एयर लेयरिंग बहुत सिंपल है। सपोज ये लीची का लीची है। अब लीची में सिंपल सी बात है, कोई भी प्लांट होता है उस पर जाइलम भी होता है, फ्लोएम भी होता है। जाइलम क्या करता है, नीचे से लेके ऊपर तक जितना प्लांट है न्यूट्रिएंट ले जाता है। फ्लोएम क्या करता है, फूड सप्लाई करता है सभी। फ्लोएम का काम क्या रहता है, सभी हिस्सों में प्लांट के फूड सप्लाई करना। अब एयर लेयरिंग में होता क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। एयर लेयरिंग में क्या होता है, सपोज ये स्टेम है लीची की, तो यहाँ पर फ्लोएम है, फ्लोएम का हिस्सा काट दिया जाता है, ठीक है, फ्लोएम का हिस्सा काट दिया जाता है। अब जब प्लांट क्या करता है ना, अपना फूड सप्लाई कर रहा होता है, तो जितने भी उसका खाना होता है, खाना होता है उस जगह पर अटक जाता है, यानी कि जहां पर जिस हिस्से में काटा रहता है उस जगह पर खाना अटक जाता है। समझना, ये एयर लेयरिंग का मैं बेसिक प्रोसीजर बता दे रहा हूं आपको कि एयर लेयर, एयर लेयरिंग एक्चुअली होती क्या है। मैं सिर्फ ये नहीं बता रहा हूं कि एयर लेयरिंग की हेल्प से ज़्यादा से जो ब्रांचेज और ज़्यादा उगाई जाती हैं सेम पेड़ से, मतलब ये पेड़ सेम है, एयर लेयरिंग करेंगे तो ब्रांचेज उग जाती हैं, जैसे ग्राफ्ट करते हैं ना, कटिंग करते हैं उसके बेसिस पर। बट एयर लेयरिंग का मैं इनिशियल से बता रहा हूं ताकि आपका कॉन्सेप्ट माइंड में क्लियर रहे। तो फ्लोएम काट देते हैं, फ्लोएम का जहां पर भी हिस्सा काटेंगे तो यहां पर खाना अटक जाएगा, क्योंकि सब जगह सप्लाई करता है ना जिस जगह। अब ये जो खाना है, फूड है, अब ये इतना ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है और ये चाहता है कि नई ब्रांचेज कहीं ना कहीं पर होता ना, कहीं कहीं पर मैं कंज्यूम हो पाऊँ, तो वहाँ पर क्या करते हैं, उस जगह पर सपोज एयर लेयरिंग यहाँ पर क्या करेंगे, एक प्लास्टिक का या ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट करेंगे जहाँ पर उसका मॉइस्चर मिल पाए। जनरली मॉइस्चर होता है, ठीक है, यहाँ पर उसकी ब्रांच में मॉइस्चर। तो यहाँ पर क्या करते हैं, एक, अगर घरेलू आप यूज़ करें एयर लेयरिंग को, तो ब्रांच में, लीची की ब्रांच में क्या करेंगे, यहाँ पर प्लास्टिक की कटी हुई बोतल लगाएंगे, उसको कवर कर देंगे और वहाँ पर उतना मॉइस्चर होना चाहिए, थोड़ा सा ह्यूमिड क्लाइमेट रहना चाहिए, तो उसके बेसिस पर उसी को उतना एटमॉस्फेयर प्रोवाइड कराया जाता है। अब जो वो खाना होता है वो ब्रांच उग जाती हैं। अब अब जहाँ पर एयर लेयरिंग होगी ब्रांच उग जाएगी, तो अलग-अलग लीची के पौधे और सेम टेस्ट आपको मिलेगा, जैसा मदर प्लांट है ना वैसा ही ब्रांच से भी अलग-अलग ब्रांचेज निकलने लगेंगे और लीची के पौधे हैं, लीची है उगने लगेगी, तो उसे एयर लेयरिंग कहेंगे। तो अगर कोई बोलेगा लीची को कैसे उगाया जाता है, तो आप कहेंगे एयर लेयरिंग की हेल्प से। ओके, तो आई थिंक मैं ये पूरा समझा चुका हूँ एयर लेयरिंग कैसे होती है, और मैंने फ्लोएम और जाइलम का कॉन्सेप्ट भी बता दिया। एक्चुअल में अगर आप बाद में बने agriculture फील्ड में जाएं तो एयर लेयरिंग आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है, आप कर भी सकते हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है most appropriate time for propagation. Breeding कराने का सबसे अच्छा टाइम क्या होता है, जुलाई से अक्टूबर, ये भी पूछा जा सकता है। ओके, नाउ नेक्स्ट है eighteenth, air layering is also known as, air layering को चाइना में क्या बोलते हैं? चाइना में एयर लेयरिंग को मार्कोटेज बोला जाता है। क्या बोला जाता है? मार्कोटेज, ठीक है। और भारत में एयर लेयरिंग को क्या बोला जाता है? गोती। क्या बोला जाता है? गोती बोला जाता है, ठीक है।
और जो सीडलिंग होती है कितना साइज होता है उसका, 90 इंटू नाइन्टी इंटू नाइन्टी सेंटीमीटर। और प्लांटिंग के बीच में स्पेस कितना होता है, एट इंटू एट, ठीक है। प्लांट के बीच में अगर लीची आप उगा रहे हो बड़े बड़े खेतों में तो उनके बीच में स्पेस कितना होना चाहिए, और स्पेस एक्चुअल में मैटर करता है, हर एक चीज़ में आपसे स्पेस पूछा ही जाएगा। Temperature should not go beyond in summer, अगर गर्मी चल रही है तो टेम्परेचर इसके बाद नहीं जाना चाहिए, 40 से लेके 50 डिग्री सेल्सियस के बाद नहीं जाना चाहिए। एक्चुअल अच्छी तरह उगेगा तो 30 डिग्री सेल्सियस, बट गर्मी में इत-, इससे ज़्यादा टेम्परेचर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। अब कुछ वैरायटीज़ किस्मों के बारे में जान लेते हैं, जैसे रोज सिंटेड है, कलकत्ता है, कस्बा है, देहरादून पूर्वी, यहाँ सब देखने को मिल जाता है ये, ठीक है। शाही, शाही वैरायटी भी होती है लीची की, ओके ना। उसके बाद है फ्लावरिंग टाइम, क्या है फ्लावरिंग टाइम, यानी कि फूलों का समय, फूल कब आने लग जाते हैं, अक्टूबर से नवंबर के बीच में। फ्रूटिंग टाइम यानी कि फलने का समय क्या होता है, मार्च से लेके मई। शाही वैरायटी जो होती है वो कैनिंग के लिए इस्तेमाल होती है, ठीक है, किसके लिए सूटेबल है, कैनिंग के लिए। उसके बाद which is the most effective in root promotion in air layering, तो कौन सा होता है रूट प्रमोशन के लिए, आई बी ए, जिसमें 2 से लेके 10 ग्राम पर लीटर पानी जाता है, ओके। तो आई थिंक ये आपको समझ में आया होगा, ओके ना। उसके बाद है favour condition for litchi production, favourable condition आप लीची किस जगह पर उगाई जा सकती है, जनरली मॉइस्ट समर, नमी होनी चाहिए और कूल विंटर होना चाहिए, ठीक है। तो ये अच्छी चीज़ आप याद रख लेना, 28 में ये है। Which is the critical period for irrigation in litchi, सबसे ज़्यादा क्रिटिकल, अ, जो समय रहता है लीची को उगाने के लिए, उसकी इरिगेशन के लिए जनरली, ठीक है, सिंचाई के लिए, January end to the onset of monsoon, ठीक है, जनवरी एंड से लेके, अ, मानसून आने तक का क्रिटिकल पीरियड रहता है सिंचाई के लिए। दूसरा, अगर dry hot wind in summer, अगर गर्मियों में ड्राई हॉट विंड देखने को मिले तो फ्रूट में फ्रूट क्रैकिंग देखने को मिलती है, ठीक है, फ्रूट क्रैकिंग देखने को मिलती है। agriculture में ये मैं पढ़ा चुका हूँ, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, ओके। अब सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो है मेजर पेस्ट, मतलब कौन-कौन से कीड़े लगते हैं, प्रमुख कीट है माइट्स और मियले बग। अब ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं। माइट्स क्या होते हैं, अब माइट्स के बारे में, अ, बताऊं तो ये लीची के पौधे में लगे रहते हैं, ये आप डायरेक्ट नेकेड आई से नहीं देख सकते, बट ये उसकी पत्तियों को ख़राब कर देते हैं, ठीक है। लीची माइट का नाम क्या है, वही जो मैं डैमेज करता है पत्ती को, उसका नाम है एसिरिया लीची। क्या है, Aceria litchi. Yield per plant, एक पौधा लीची का 80 से लेके 100 किलो तक दे सकता है, ठीक है, लीची। तो ये तो हो गया आज का हमारा डिस्कशन। तो फिर मैंने ये सब फ्रूट, जितने भी फ्रूट हैं वो बनाए हैं। आंवला, ऐसा नहीं कि देखिए syllabus में मेंशन, देखिए जो syllabus में मेंशन है उनको प्रायोरिटी देंगे, बट वहाँ पर सिट्रस मेंशन है तो हमें सभी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, सभी ये यहाँ पर, और हर एक उसके लिए एक एक लेक्चर बनेगा।
ठीक है, ये देखिए सब agriculture क्वेश्चन और आंसर है, ये सब चीज़ें, ये सिर्फ फ्रूट वाला लेक्चर है, हमने ये पूरा ही बनाया है। कैश्यू, ठीक है, कैश्यू नट है, ये सब चीज़ें हमने देखने को मिली है। बेस्ट टाइमिंग क्या होनी चाहिए, तो आपको ये एक ही सिट्रस से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है यहाँ पर देखने को मिलते हैं। देखिए स्वीट लाइम है, तो ये सब आपको स्टडी मटेरियल में मिल जाएगा, कौन कौन सी डिजीज़ हैं। बहुत बड़ा ये ये सिर्फ फ्रूट से रिलेटेड है। ऐसे ही हमारा जो स्टडी मटेरियल है उसमें vegetables हैं, क्रॉप्स हैं, जितनी भी हैं ये सब आपको मिल जाएंगे एक ही जगह पर, ठीक है, एक ही जगह पर। हॉर्टिकल्चर है, जैसे देखिए पपाया मेंशन था तो यहाँ पर देखिए इतना नीचे आने के बाद पपाया बॉटनिकल नेम क्या है, ये सब डिस्कस यहाँ पर हम करेंगे। बट आज की वीडियो में तो सिर्फ लीची के बारे में डिस्कशन था, यही करेंगे। आ, वीडियो एंड तक देख चुके हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आगे की वीडियो कितनी जल्दी आपको चाहिए। Okay, thank you.